Hello everyone, welcome to Carewell classes. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में। आज की वीडियो में हम MCQs लेके आए हैं from the topic enzyme immobilization, that is the part of biotechnology. देखिए, Biotechnology सब्जेक्ट कई बच्चे सोचते हैं कि GPAT के लिए नहीं पढ़ेंगे, थोड़े ही क्वेश्चन आते हैं, लेकिन मैं आपको एक बात बताता हूँ, Biotechnology जो सब्जेक्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है। सिर्फ GPAT में नहीं, गेट एग्ज़ाम हो गया, C S I R NET exam हो गया या स्टेट एस ई टी एग्ज़ाम्स हो गए, इन एग्ज़ाम्स में हमारे पास इस टॉपिक, इस सब्जेक्ट से इम्पॉर्टेंटली Biotechnology से काफ़ी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो अगर आप, अगर आपको माइक्रो की फील्ड में जाना है तो, या फिर माइक्रो टेस्टिंग की फील्ड में जाना है तो उसमें Biotechnology का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो आपको ये सब्जेक्ट पढ़ना ज़रूरी है। और इस टॉपिक की जो हमारे पास फुल एमसीक्यू टेस्ट है वो हमारी website carewellclasses dot com पे हमने अपलोड कर दी है। आप जाके carewellclasses dot com पे इसके साथ और भी टॉपिक्स के टेस्ट दे सकते हैं और देख सकते हैं कि आपकी प्रिपरेशन किस तरीके से चल रही है। हम फ्यूचर में भी कई सारी MCQs वहाँ पे अपलोड करेंगे। And this video is included to semester six, semester six of B pharmacy. इसकी वीडियो हमारे पास lecture video Carewell pharma channel पे भी है, आप जाके वहाँ भी देख सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है हमारे पास मैच द फॉलोइंग, जिसमें हमारे पास कई सारे एंजाइम्स के एक बेसिक नेम दिए गए हैं और उनका फंक्शन दिया गया है। यहाँ पे हमने इन दोनों को मैचअप करना है। वीडियो को पॉज कीजिए, वापस आइए और अपने आंसर को चेकआउट कीजिए। तो ऑप्शन है हमारे पास ए, बी, सी और डी। आंसर है हमारे पास यहाँ पे ए। क्यों है ये आंसर, चलिए देखते हैं। देखिए, सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि Enzyme किस चिड़िया का नाम है। Enzyme का क्या होता है, एक सिंपल भाषा में बोलूँ तो बायो कैटलिस्ट। सॉरी, यहाँ पे थोड़ी सी स्पेलिंग मिस्टेक हो गई है। बायो कैटलिस्ट, कैटलिस्ट का काम क्या होता है कि एक रिएक्शन हो रही है उसे तेज करना है, उसमें कुछ एडिशनल एडिशनैलिटी लानी है, ठीक है। अब मान लीजिए, सिंपल सा एग्जांपल लेता हूँ, आप पढ़ रहे हो, ठीक है, आप पढ़ रहे हो, पढ़ना आपका एक रिएक्शन है, ठीक है, आपकी पढ़ाई एक रिएक्शन है, उसमें आप रिएक्टेंट क्या है आप, और आपका रिएक्टेंट आपके साथ एक और क्या है, सबस्ट्रेट क्या है आपके पास, आपका स्टडी मटेरियल। अब आपके पास स्टडी मटेरियल भी है, आप पढ़ भी रहे हो, तो प्रोडक्ट क्या होगा आपके पास, प्रोडक्ट होगा आपकी पढ़ाई, आपके रिजल्ट। अब वहीं पे Carewell Classes आकर आपको मदद कर रहा है, आपकी प्रिपरेशन को बूस्टअप कर रहा है, तो इसका मतलब वो क्या हुआ, एक Enzyme का काम कर रहा है, मतलब कि आपकी प्रिपरेशन को बूस्टअप कर रहा है। मतलब किसी भी बायोलॉजिकल रिएक्शन को बूस्टअप करना, उसकी रिएक्शन, उसकी रिएक्शन स्पीड को बढ़ा देना, उसे हम बायोकैटलिस्ट बोलते हैं। और Enzyme का काम होता है बेसिकली काफ़ी सारी बायोलॉजिकल रिएक्शंस में अपना मेजर रोल प्ले करना। अब एंजाइम्स बेसिकली छह प्रकार की है हमारे पास यहाँ पे, oxidoreductase, transferase, hydrolase, lyase, isomerase और लाइगेस। किसी भी कंपाउंड के पीछे मान लीजिए कोई एक्स कंपाउंड है और उसके साथ लगा हुआ है ऑक्सीडोरिडक्टेस, तो हमें उससे समझना है कि ऑक्सीडोरिडक्टेस मतलब वो कंपाउंड साइमल्टेनियसली ऑक्सीडेशन भी कर रहा है एंड रिडक्शन भी कर रहा है। ट्रांसफरेज मतलब किसी भी, मान लीजिए कोई एक्स कंपाउंड है और उसके साथ लगा है ट्रांसफरेज, इसका मतलब है कि वो फंक्शनल ग्रुप का ट्रांसफर करना है। फंक्शनल ग्रुप, यहाँ पे सॉरी हम लिखना भूल गए, लेकिन वो फंक्शनल ग्रुप का ट्रांसफर कर रहा है। हाइड्रोलेस Enzyme का मतलब हो रहा है कि वो बॉन्ड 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 की स्प्लिटिंग कर रहा है। मान लीजिए ये एक एक्स एक्स एटम है और एक वाई एटम है, इन दोनों के बीच में बॉन्ड बन रहा है, तो इसमें क्लीवेज कर रहा है बाय दी हाइड्रोलिसिस। हाइड्रोलिसिस के द्वारा यहाँ पर क्लीवेज हो रही है, तो इसे बोलते हैं हम हाइड्रोलिस। लाइस Enzyme का मतलब क्या होता है कि वो सिंपल बॉन्ड को तोड़ रही है without only by applying some forces. और आइसोमेरेस का मतलब आइसोमेरेस मतलब आइसोमेरिज्म से रिलेटेड है, मतलब कि कोई कॉन्फॉर्मेशनल स्ट्रक्चरल चेंजेस ला रहा है या आइसोमेरिक प्रोडक्ट्स को प्रोड्यूस कर रहा है यहाँ पे हमारे जो भी Enzyme है। और लाइगेस का मतलब क्या है, molecule coupling in conjugation with hydrolysis of triphosphate. Ligase मतलब मॉलिक्यूल्स की कपलिंग कर रहा है, कपलिंग हो रही है यहाँ पे लाइगेस के द्वारा। तो किसी भी Enzyme के, किसी भी कंपाउंड के पीछे अगर ये चीजें लगी है तो हमें उससे समझना है कि उस Enzyme का क्या काम हो रहा है हमारी रिएक्शन में। और इस, इससे हम कंक्लूड करते हैं कि हमारा आंसर था A, that is P two Q three R one and S four. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास enzyme immobilization method in which no reactive forces is are present. A, B, C और डी। वीडियो को पॉज कीजिए, वापस आइए और अपने आंसर को चेकआउट कीजिए। तो आंसर है इसका डी। क्यों है डी आंसर, चलिए देखते हैं। सबसे पहले हमें ये समझना जरूरी है कि Enzyme immobilization का मतलब क्या होता है। Enzyme को इमोबिलाइज करना। देखिए सिंपल सी बात, मैं आपको सिंपल भाषा में समझाता हूँ। हमारी फूड, हमारी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है, पेनिसिलिन बन रही है, एंटीबायोटिक्स बन रही है, कई सारी चीज़ें बन रही है, तो उसमें किसी रिएक्शन हो रही है तो किसी Enzyme की ज़रूरत पड़ रही है। वो Enzyme को यूज़ करने का कॉस्ट ज़्यादा होता है। हम क्या करते हैं, उस Enzyme को यूज़ करके उसे स्टोर करके रख लेते हैं या फिर इमोबिलाइज कर देते हैं। इमोबिलाइज करने से क्या होता है कि वो Enzyme अब इनएक्टिवेटेड फॉर्म में है। इनएक्टिवेटेड फॉर्म में मतलब कि अगर हम उसे अब स्टोर करके रख सकते हैं और जब हमें उसकी ज़रूरत हुई हम उसे फिर से लाकर अपनी जो बायो रिएक्शन है उसे कंक्लूड आउट और प्रोसीड आउट कर सकते हैं। तो Enzyme immobilization का यही मेन मतलब है कि हम एक एक Enzyme को बार बार यूज़ कर सके, ना कि एक Enzyme को अलग अलग बार यूज़ करना। ठीक है, इससे क्या होता है कि प्रोडक्शन कॉस्ट जो है वो काफ़ी लो हो जाती है।
अब टेक्निक्स क्या है Enzyme immobilisation की? बेसिकली पांच टेक्निक्स आती है। GPAT या फिर कोई भी फार्मासिस्ट एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चन पक्का पूछा जाता है कि कौन-कौन सी टेक्निक्स है और टेक्निक्स के कुछ-कुछ जो मेजर पॉइंट्स है उससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे ADsorption Method, एक होती है अब्जॉर्प्शन, एक होती है एड्सॉर्प्शन। सिंपल सा देखते हैं, आप लकड़ी है, आपके घर में टेबल होगा, आप उस पर पानी गिरा दीजिए, जो पानी है वो टेबल पे फ्लोट करता रहेगा थोड़े टाइम पे, वो होता है सरफेस फिनोमिना एड्सॉर्प्शन। और वहीं पे एब्जॉर्प्शन क्या होता है कि जब आपने रुई ली, रुई पे इंक डाल दी, इंक डालने से वो इंक रुई ने अपने अंदर तक ले गया, अपने अंदर मॉलिक्यूल्स तक ले गया, तो उसे बोलते हैं एब्जॉर्प्शन। मतलब इंटर, इंटर इंटरनल फिनोमिना है और एब्जॉर्ब, एड्सॉर्प्शन सरफेस फिनोमिना या एक्सटर्नल फिनोमिना है। इसमें बेसिकली क्या होता है, हमारे जो Enzyme है वो एड्सॉर्ब हो जाती है एक पॉलीमर सपोर्ट पे या पॉलीमर मैट्रिक्स पे। हमारे पास Enzyme immobilisation में बेसिक चीज़ है एक पॉलीमर मैट्रिक्स। पॉलीमर मैट्रिक्स में हम अपने Enzyme के साथ हमारी Enzyme जो है वो एंट्रैप रहती है या फिर उसे हम स्टोर करके रखते हैं, जो कि नॉन रिएक्टिव होती है नेचर में। नेक्स्ट है हमारे पास कोवेलेंट बॉन्डिंग। कोवेलेंट बॉन्डिंग से आपको पता है, Chemistry में हमने पढ़ा है कि कोवेलेंट बॉन्डिंग की मदद से हमारे पास Enzyme immobilisation हो रही है। थर्ड है हमारे पास एंट्रैपमेंट। एंट्रैपमेंट से हम सिंपल ये समझते हैं जैसे कि कैदी को एक जेल में रखा हो। जेल हमारे पास, जो हमारे पास ये जेल होगी, ये हमारे पास मान लीजिए ये जेल है, ये जेल हमारे पास क्या है, एक पॉलीमर मैट्रिक्स है और इसके बीच में हमारे पास क्या है, इस जेल के अंदर हमारी Enzyme है, मतलब इंट्रैप्ट हो गई है। और इनकैप्सुलेशन से जैसे हमारी कैप्सूल्स होती है, कैप्सूल के अंदर एक हमारे पास Enzyme इंट्रैप्ट हो, तो इसे हम बोलते हैं Enzyme immobilisation और उसकी techniques. And here we conclude that we our answer for this question was answer, uh, option D, adsorption method. Next है अब हमारे पास dextran gel as an carrier matrix. इनमें से कौन सा जो हमारे पास ऑप्शन है वो एक डेक्सट्रान जेल है जो कि हम as a carrier matrix use करते हैं। आंसर है हमारे पास सी, सिफाडेक्स। कैसे है सी आंसर, चलिए देखते हैं। देखो, matrix is used for immobilization of enzyme via adsorption और एनी अदर मेथड। मैट्रिक्स का मतलब होता है कि एक चेम्बर टाइप या फिर कोई एक ऐसा सिस्टम बनाना जिसमें हम अपनी Enzyme को एनकैप्सुलेट करके या फिर Enzyme को पकड़ के रखें ताकि वो हमारी Enzyme इनएक्टिवली इमोबिलाइज्ड हो जाए और हम उसे फर्दर यूज़ भी कर सके। तो ये सारे हम मैट्रिक्स है जो कि हम यूज़ करते हैं हमारी Enzyme immobilisation टेक्निक्स में, जिसमें हम अभी मैंने ऑप्शन में हमारे पास था सिफाडेक्स। सिफाडेक्स क्या था, एक डेक्सट्रान जेल होता है।
ठीक है, तो सिफाडेक्स हमारे पास क्या है, एक डेक्सट्रान जेल। मटीरियल से फार्मास्यूटिक्स में मटीरियल से क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे कि टैबलेट्स में बाइंडर कौन सा यूज हो रहा है, लैक्टोज, किंग डाइलुएंट कौन सा है, लैक्टोज, मैं कैल्शियम स्टीरेट क्या है, एक लुब्रिकेंट है, ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। वहीं पे यहाँ भी वो टेक्नोलॉजी फार्मास्यूटिक्स का पार्ट है तो ऐसे क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, that is fourth question, isothiocyanate. जैसे कि मैंने बताया था कि आइसोथायोसाइनेट एज अ क्या यूज किया जाता है, ए, बी, सी और डी। वीडियो को पॉज कीजिए, वापस आइए और अपने आंसर को चेकआउट कीजिए। तो आंसर है हमारे पास A as a binding agent. अब बाइंडिंग एजेंट को यूज करने का क्या मतलब है यहाँ पे, जब हम Enzyme immobilisation की जाती है और वो कोवेलेंट बॉन्डिंग मेथड के थ्रू होती है तो हमें वहाँ पे एक बाइंडिंग एजेंट की भी ज़रूरत होती है। बाइंडिंग एजेंट की ज़रूरत इसलिए होती है ताकि हमारी जो कोवेलेंट बॉन्डिंग फोर्सेस है वो इम्प्रूव हो सके and we have a good interaction between the enzyme and the polymer matrix. और हर एक पॉलीमर मैट्रिक्स के लिए हम डिफरेंट टाइप के बाइंडिंग एजेंट्स का यूज़ करते हैं। जैसे सेलुलोज के लिए आइसोसाइनेट का यूज़ करते हैं, जो कि GPAT दो GPAT 2018 में क्वेश्चन पूछा गया है इससे कि कौन से मैट्रिक्स में कहाँ से क्वेश्चन, कौन सा बाइंडिंग एजेंट यूज़ किया जाता है। वैसे ही सिफाडेक्स जो डेक्सट्रान जेल है वहाँ हम कार्बोडिमाइड एक्टिवेशन करते हैं, पोरस ग्लास में हम आइसोथायोसाइनेट यूज़ करते हैं। तो ये सब चीज़ें आपको मेमोराइज करनी है और हम हमारी जो प्रीवियस वीडियोज़ है हमने वहाँ पे मेमोराइजेशन की ट्रिक्स बताई है आपको, काफ़ी चीज़ों को मेमोराइज करने की ट्रिक्स बताई है। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है पिछली वाली तो हमारे चैनल पे जाइए और वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो आंसर था इस क्वेश्चन के लिए answer C, that is Sephadex. अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास V max of immobilized enzyme is dash to V max of free enzyme. सबसे पहले तो हमें V max पता होना चाहिए। V max होता है कि रिएक्शन की स्पीड क्या है, रेट ऑफ रिएक्शन। तो greater than, smaller than, equal, equal to और सम ऑफ। तो आंसर है हमारे पास इक्वल टू। कैसे है इक्वल टू, चलिए देखते हैं। सबसे पहले हमें एक इमोबिलाइज्ड Enzyme और फ्री Enzyme के बारे में पता होना चाहिए। फ्री Enzyme होता है कि एक्टिवेटेड पार्ट होता है हमारा Enzyme का, वहीं इमोबिलाइज्ड Enzyme हमारे पास इनएक्टिव पार्ट, इनएक्टिव Enzyme होती है बेसिकली। ये बेसिक डिफरेंस है यहाँ पे। यहाँ पे मैं ज़्यादा डीप में नहीं जा रहा हूँ, तो प्लीज़ अगर और कुछ गलती हो रही है मुझसे तो I am sorry for that. यहाँ पे हम डीप नहीं जा रहे, सिर्फ एमसीक्यू की सिंपल एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं। डीप जब हम लेक्चर वीडियोस लाएंगे, जल्द से जल्द आएगी लेक्चर वीडियोस, तो हम उस टाइम डीप कन्वर्सेशन में लेके जाएंगे आपको। तो हमारे पास काफ़ी सारी प्रॉपर्टीज़ होती है जो कि हमारे पास Enzyme immobilisation का जो प्रोसेस है इसे इन्फ्लुएंस करती है। कैसे इन्फ्लुएंस करती है, जैसे सबसे पहले K M, Michaelis constant. Michaelis constant क्या है, हमने ये प्रीवियस सेमेस्टर्स में पढ़ा है, जिसको पता है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा। तो के एम माइकलिस कांस्टेंट से क्या बताता है ये हमारे एफिनिटी, मतलब कि क्या रिलेशनशिप है हमारे एक Enzyme और सबस्ट्रेट के बीच में। देखिए जब एक Enzyme है ना वो एक सबस्ट्रेट के साथ बाइंड होती है और एक Enzyme सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बनाती है।
नेक्स्ट है हमारे पास वी मैक्स, जो कि Enzyme काइनेटिक्स को डिटरमाइन करती है कि हमारे पास जो रिएक्शन हो रही है वो किस काइनेटिक प्रोपोर्शन में हो रही है। पीएच, पार्शियन कोफिशिएंट, ये सब क्या डिटरमाइन करते हैं हमारी पॉलीमर मैट्रिक्स, मतलब कि हमारे पास जो पॉलीमर मैट्रिक्स है वो कैसा मटेरियल है, अनायनिक है, कैटायनिक है, एम्फोटेरिक है, किस तरीके का है। टेम्परेचर, टेम्परेचर का डायरेक्ट इन्फ्लुएंस हो जाता है हमारे पास रिएक्शन की स्पीड पे और काफ़ी सारे इंट्रैपिंग प्रॉपर्टीज़ पे भी जो कि पॉलीमर, पॉलीमर को इफेक्ट करती है। नेक्स्ट है हमारे पास स्टेबिलिटी। देखिए अब हमने इमो, Enzyme इमोबिलाइज करके रखा है, स्टोर करके रखा है, तो हमें वो एक लॉन्गर ड्यूरेशन के लिए भी रखना पड़ सकता है। तो उस टाइम उसकी स्टेबिलिटी कंडीशंस क्या है, वो कितना स्टेबल है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। तो उन चीज़ों को करने के लिए हम स्टेबिलिटी स्टडीज़ भी स्टडी, स्टेबिलिटी स्टडीज़ भी करते हैं, जिसमें हम इन सारी प्रॉपर्टीज़ का एक कंक्लूजन वे यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है हम, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number 6, that is temperature range of enzyme immobilization, and this is the question of GPAT 2015। तो हमारे पास ऑप्शंस है A, B, C and D। और आपको एक बात बताओ, ये क्वेश्चन इस साल हमारे गेट 2022 एग्जामिनेशन में भी आया था, जो कि 12 फेब में हुआ था। ये आप as a pharmacist you can also give a GATE exam. अगर आपका एम है कि मुझे NIPER में जाना है तो आप गेट एग्जाम, GPAT एग्जाम या नेट एग्जाम, तीनों में से कोई भी एक एग्जाम को क्वालिफाई करके NIPER का एग्जाम दे सकते हो। उसके बाद आप NIPER की प्रिपरेशन अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो, क्योंकि इन गेट, GPAT और सॉरी नेट एग्जाम्स के बाद बेसिकली गेट और GPAT का, के एग्जाम्स के बाद आपके पास five to six, five to four months होते हैं for the preparation of NIPER. So आपके ऊपर डिपेंड है कि आप किस तरीके से कर सकते हो। तो हमारे पास है question number 6, that is temperature range of enzyme immobilization, कौन से ऑप्टिमम टेम्परेचर पे चलती है, तो वो है हमारे पास 30 डिग्री टू 80 डिग्री सेल्सियस, जो कि हमने फर्दर हमारे पास प्रॉपर्टीज जो हमने पिछले क्वेश्चन में पढ़ी वही सारी प्रॉपर्टीज है। सेवेंथ क्वेश्चन है if partition coefficient of H positive, मतलब हाइड्रोजन आयन की अगर पार्शियन कोफिशिएंट पॉलीमर मैट्रिक्स में लेस देन 1 है तो हमारा पॉलीमर किस टाइप का होगा, cationic, anionic, either cationic और anionic, amphoteric. Then the answer is anionic. अगर मोर देन 1 है then it will be cationic, if it is equal to 0 और 1 that is amphoteric. Next, simplest immobilizing reactor. अब इमोबिलाइजिंग रिएक्टर का पता होना चाहिए, इनका क्या काम है हमें ये पता होना चाहिए। तो चलिए ऑप्शंस को देखते हैं पहले, C R S T, P F R, S T R और सी एस टी आर। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है ना तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और बार बार कह रहा हूँ carewellclases डॉट कॉम पे जाके, carewellclases डॉट कॉम पे जाके अपना ये पूरा जो टेस्ट है पंद्रह से एक्चुअली पंद्रह से बीस क्वेश्चन हमने डाले होंगे टेस्ट में, उस टेस्ट को ज़रूर परफॉर्म करिएगा।
आंसर है हमारे पास एस टी आर। चलो चलिए एक्सप्लेनेशन को देखते हैं। देखिए सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि Enzyme रिएक्टर क्या होता है। देखो पर्पस क्या है Enzyme रिएक्टर का, बेसिकली जो हमारी रिएक्शन एफिशिएंसी है उसे बढ़ाना और हमारी रिएक्शन को काउंटर पार्ट प्रॉक्सिमिटी में लेके आना। सिंपल कहने का मतलब यह है कि हमारी रिएक्शन एफिशिएंसी को बढ़ा देना। अब ये S T R, C F T, ये कई सारे हमारे पास Enzyme immobilization रिएक्टर्स होते हैं जिसमें जिसमें हम मोबिलाइजेशन करते हैं। S T R stirred tank reactor ये सबसे सिंपल सिस्टम होता है। C F S T continuous flow stirred reactor, P B R packed bed reactor and F B R. F B R is the most and widely used and बहुत एक्यूरेट रिजल्ट्स होते हैं एफ बी आर के during the enzyme immobilization. It is the mostly used. Question पूछा जा चुका है कि मोस्टली यूज्ड Enzyme रिएक्टर कौन सा है, वो है हमारे पास F B R, that is fluidized bed reactor. Next question है हमारे पास question number nine, that is technique that covers large surface area of substrate and enzyme. ऐसी कौन सी Immobilization टेक्निक है जिसमें हमारे सबस्ट्रेट और Enzyme का जो सरफेस एरिया है वो एक लार्ज एरिया में कवर होता है, that is polymerization, entrapment method, adsorption method और all of the above. The answer is entrapment method. कैसे इंट्रैपमेंट मेथड? अब देखिए मैं सिंपल अगर आपको सिंपली समझाऊँ तो इंट्रैपमेंट मेथड में ना हमारे पास ये देखिए ये सारे हमारे पास एक जेल टाइप है, जे, मैंने पहले ही आपको समझाया था जेल टाइप सिस्टम है। अब जेल टाइप सिस्टम में हमारे पास यहाँ पे सरफेस एरिया, जो कि सरफेस एरिया है वो क्या हो जाता है यहाँ पे इंक्रीज हो जाता है। सरफेस एरिया इंक्रीज हुआ तो हमारे पास तो हमारे क्वेश्चन का आंसर आ गया जो कि था answer B, that is entrapment method. It is based upon the coupling of enzyme. Coupling enzymes में हमारे पास लाइएस Enzyme लग रही थी, ठीक है, of lattice of polymer matrix and enclosing into a semi permeable membrane. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि कौन सी मेम्ब्रेन में इंक्लोज किया जा रहा है, that is semi permeable membrane. It covers a large surface area which is one of its major advantage. Major advantage क्या है इंट्रैपमेंट मेथड की, पूछा जा चुका है क्वेश्चन और हमने भी तभी डाला है that what is the major advantage, that it it covers maximum surface area. Next question पे आते हैं, that is question number ten and last question for the enzyme immobilization. Fluidized bed reactor is used for substrate solution with, कौन से ऐसे सबस्ट्रेट सोल्यूशन होते हैं जिसमें हम फ्लूइडाइज्ड बेड रिएक्टर देते हैं, यूज करते हैं, high viscosity, gaseous, continuity reaction, all of the above. Answer है ऑल ऑफ the above. जैसे मैंने आपको पहले बताया कि फ्लूइडाइज्ड बेड रिएक्टर एफबीआर बहुत वाइडली यूज्ड रिएक्टर है। इसमें हम अगर हमारा कोई फ्लूइड मटेरियल सब्सटेंस है, सबस्ट्रेट सोल्यूशन है, गैसियस सबस्ट्रेट सोल्यूशन है या फिर सेमी सॉलिड या ग्रैनुलर सोल्यूशन है, हम उन सबको यूज कर सकते हैं and it has a very good result. The process is known as fluidization.
फ्लूइडाइज्ड बेड रिएक्टर्स या फ्लूइडाइज्ड बेड सिस्टम्स ना फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में बहुत यूज़ किए जाते हैं। जैसे फ्लूइडाइज्ड बेड स्प्रे सिस्टम हम आ, हमारे टैबलेट कोटिंग में भी यूज़ करते हैं। काफ़ी ज़्यादा एडवांस सिस्टम आ रहा है और डे बाय डे टेक्नोलॉजी बढ़ रही है। तो मैं बार बार कह रहा हूँ Biotechnology डरना नहीं है इस सब्जेक्ट से and we have to study it not only for GPAT, for our general knowledge and as well as for cracking other exams also. तो अभी वीडियो एंड नहीं हुई है, आप जाइए मत कहीं भी, वीडियो को एंड मत कीजिए। क्वेश्चन नंबर 11 जो हमारी प्रीवियस वीडियो में हमने डाला था जो कि जीओसी की थी, I hope वो Videos आपको पसंद आ रही होगी और नहीं पसंद आई तो आप वीडियो जाके देख सकते हो और फिर पसंद कर सकते हो, क्योंकि बिना देखे तो आपको वीडियो पसंद नहीं आएगी, है ना। तो वीडियो देखिए, उसके बाद उसे एक लाइक ज़रूर करना एंड कुछ भी क्वेरी हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। एंड इस क्वेश्चन को बताने से पहले मैं एक दो चीज़ें क्लियर आउट करना चाहता हूँ। सबसे पहली चीज़, जब भी हम कुछ कमेंट या कम्युनिटी कुछ भी पोस्ट डाल रहे हैं या फिर आपको इन्फॉर्मेशन देते हैं तो मुझे एक चीज़ आती है बार बार, सर सेमेस्टर का स्टार्ट करो। देखिए, अगर आपको GPAT की तैयारी करनी है ना तो एक दो सेमेस्टर से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, सेमेस्टर में आप पास हो जाओगे, इतना हमें आप पे भरोसा है, ठीक है। GPAT अगर क्लियर होता है ना तो आपको ही एडवांटेज है, हमें कोई एडवांटेज नहीं है, हमारा तो क्लियर होके बैठे हुए हैं हम, ठीक है। तो हमें कोई एडवांटेज नहीं है यहाँ पे, एडवांटेज सिर्फ और सिर्फ आपकी है कि आप किस तरीके से उसे करते हो। देखिए, ये चैलेंज हर फार्मा फार्मा एस्पिरेंट के उसमें आता है, लेकिन आपको चैलेंजेस से डरना नहीं है, चैलेंजेस से आगे बढ़ना है। तो इसलिए बार बार ये बोलना कि सेमेस्टर का स्टार्ट करो, सेमेस्टर, देखिए अगर आप GPAT की तैयारी करोगे ना तो आपकी ऑटोमेटिकली सेमेस्टर की भी साथ साथ तैयारी होती है, तो इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। और दूसरी चीज़, अपना मोराल डाउन नहीं करना है कि अगर आपके हम टेस्ट में अच्छे नंबर नहीं आए तो देखिए स्टार्टिंग हमेशा टफ होती है, लेकिन एक बार जब हमने दौड़ना सीख लिया ना फिर मज़ा आता है जर्नी में। चलो ज्ञानी बाबा ज़्यादा ही बन गया आज, ज्ञान हो गया। तो अब इलेवेंथ क्वेश्चन पे आते हैं जो कि था IUPAC name of the following compound, A B C और डी। सबसे पहले नंबरिंग कर लेते हैं। हमारा पेन बाबा कहाँ गया, जो हम बोलते थे अर्जुन, भीम, चाणक्य, द्रोण, पेन बाबा गुम हो जाते हैं हमारे। हाँ, तो हमारे पास क्या है, आंसर है इसका three methyl cyclobut two ene. So अगर हम नंबरिंग करें that is one one two three and four, then the answer comes out to be, answer comes out to be three methyl. Third position पे हमारे पास मिथाइल ग्रुप है, ठीक है, थर्ड पोजीशन पे मिथाइल ग्रुप है। Cyclobut, cyclo it is an cyclic structure with four carbon atoms, that is but, and it has a double bond here at this primary position, that is but ene. So I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इस MCQs भी अच्छे लगे होंगे। हमारी website पे काफ़ी MCQs डल रहे हैं, आप जाके website को चेकआउट कर सकते हो। एंड फॉर मोर अपडेट्स आप हमें सब्सक्राइब कीजिए, फॉलो कीजिए and thank you so much for watching the video.